नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आज हम आपको जोड़ों के दर्द जो कि आपके घुटनों में होते हैं और हाथों में, कलाई में होता है, पैरों में होता है, आ, कई हमारे जो ज्वाइंट्स हैं उनमें होता है, तो उसके बारे में बताएंगे और उसका एक रामबाण अद्भुत नुस्खा आपको बताएंगे। तो बस दोस्तों देखिए, जो आपके ज्वाइंट में विशेषकर पैरों में, घुटनों में जो दर्द होता है वो आपके रूमेटाइड आर्थराइटिस या हिंदी में जिसे हम आयुर्वेद में हम लोग आमवात कहते हैं, उसके कारण होता है। इसमें क्या होता है, ये एक तो कम उम्र के लोगों को होता है, दूसरी बात इसमें फीवर भी लगा रहता है और ज्वाइंट में तीव्र दर्द और सूजन आदि बनी रहती है। दूसरा होता है संधिवात, जो कि उम्रदराज लोगों में होता है, जैसे 40 के बाद या 30 के बाद लोगों को होता है आजकल, तो उसमें उसे ऑस्टियोआर्थराइटिस कहते हैं। इसमें आपका लक्षण है कि आपके जोड़ों में दर्द यानी घुटनों में दर्द रहेगा, साथ में कैपिटेशन की आती है, यानी उसमें कट-कट की आवाज़ आती है। और तीसरा जो एक होता है वात रक्त या गाउट, जिसमें हमारे खून में यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ जाती है, जो कि हमारे छोटे ज्वाइंट्स यानी स्मॉल ज्वाइंट्स जैसे हाथों की कलाइयाँ हुई, पैरों का जो एंकल ज्वाइंट यानी आपका जो एड़ी के पास ज्वाइंट होता है, तो इन सब ज्वाइंट में जाके यूरिक एसिड इकट्ठा हो जाता है और वहाँ पर दर्द के साथ जलन, चुभन आदि बना होता है। तो ये, और इसके अलावा एक समस्या और होती है जिसे आपको सियाटिका तो इन्फ्लेम, वो तो आपका सियाटिका जो होता है, हाँ, उसमें नर्व में दबाव होने के कारण दर्द होता है, वो आपकी एक अलग चीज़ है, उसके लिए हम आपको अलग वीडियो बनाएंगे। तो इसका, इन सभी ज्वाइंट का जो दर्द होता है, इसके लिए हम क्या कर सकते हैं दोस्तों? अगर आपकी रोग बहुत पुरानी है और आपको बहुत परेशान करे तब तो निश्चित रूप से आप आयुर्वेदिक डॉक्टर से मिले और वो आपका जो रोग है, रोग की दोष प्रकृति आदि को देख करके, आपकी प्रकृति को देख करके सही निदान और इलाज के साथ आपको वो ठीक कर सकता है। लेकिन जो ज़्यादातर समस्याएं ज्वाइंट की हैं उनको ये हमारी जो नुस्खा है वो रामबाण है और आप समझ लीजिए नब्बे प्रतिशत ये सफल है। तो इसको आप घर पे बना के उपयोग करें, आप देखेंगे कि आपको एक हफ्ते से पंद्रह दिन में ही लाभ मिल जाएगा। तो क्या करना है इसके लिए, आपको मेथी चूर्ण सौ ग्राम, अजवाइन चूर्ण सौ ग्राम, चंद्रसूर या चंद्रिका या जिसे चनसूर कहते हैं, सौ ग्राम। और काली जीरी काली जीरी दोस्तों ये आपको पंसारी या जड़ी बूटी की दुकानों में मिलेगी, काली जीरी। नहीं मिलता है तो काला जीरा भी ले सकते हैं, स्याह जीरा जिसे कहते हैं, लेकिन काली जीरी मिल जाए तो उत्तम है। काली जीरी सौ ग्राम, हरितकी चूर्ण सौ ग्राम, सोंठ चूर्ण पचास ग्राम, अश्वगंधा चूर्ण पच्चीस ग्राम और नागर मोथा चूर्ण पच्चीस ग्राम। ये सभी दवाएँ आपको आयुर्वेदिक दुकानों से मिल सकती हैं, पतंजलि की दवाएँ पतंजलि से मिल सकती हैं और डाबर बैद्यनाथ तथा व्यास फार्मा बनाती है, उनसे आप मिल सक, मिल जाएगी। इन सब का चूर्ण आप एकत्र करके मिला लें और एक एक चम्मच चूर्ण सुबह, दोपहर, शाम तीनों समय लेना शुरू कर दें। गर्म पानी से लें, इसको खाली पेट भी ले सकते हैं, भोजन के बाद भी ले सकते हैं। और अगर आपको कब्जियत है तो आप कैस्टर ऑयल या एरंड का तेल जो है तीस एम एल दूध के साथ लें और या गर्म पानी के साथ भी ले सकते हैं। या एक गंधर्व हस्तादि कषायम आता है आपको साउथ इंडिया की, हाँ, उसको भी लेकर के आप तीस तीस एम एल अगर लेते हैं तो वो भी बहुत बढ़िया काम करता है कब्ज के लिए। तो अगर ये नुस्खा आप लेते हैं, ये चूर्ण, तो आप देखेंगे एक हफ्ते में ही आपकी सूजन, आपकी दर्द में काफ़ी राहत होनी शुरू हो जाएगी। और पंद्रह से बीस दिन में अधिकांश लोगों को दर्द में लगभग राहत पूरी तरीके से हो जाती है। किसी किसी को चालीस दिन तक लग सकता है, लेकिन दो महीने तक उपयोग करने में आप अस्थायी आराम की तरफ जाओगे और दो से तीन महीने इस्तेमाल कीजिए तो आपको इसमें अस्थायी आराम मिल जाएगा। और आप थोड़ा तला भुना और गरिष्ठ भोजन और अम्लीय चीज़ें, इन सबसे आप बचाइए अपने आप को। तो दोस्तों निश्चित रूप से आपको बहुत ही उत्तम लाभ मिलेगा। और हमारे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें और जो भी परिणाम मिलता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।